बिग बॉस 13 में आपने आसिम और सिधार्थ की राइवल्री तो देखी होगी लेकिन पारस और आसिम की भी एक ऐसी राइवल्री थी जो घर के बाहर तक कंटिन्यूर थी जी हाँ सिधार्थ और पारस दोनों ही आसिम के राइवल्री थे लेकिन डिफरेंस यह हो गया था कि पारस के साथ जो आसिम की राइवल्री थी वो बहुत लंबी चली थी यहाँ तक कि यह दोनों एक दूसरे को फॉलो तक नहीं करते सोचल मीडिया पर लेकिन अब देखिए किस तरहीके से दोनों ने एक दूसरे को इंस्टेग्राम पर अभी हाल ही में कर लिया है फॉलो और इस बड़े बदलाव का कारण जानते हैं आप जी हाँ उसका कारण है सिधार शुकला सिधार शुकला जाते जाते सभी को जिन्दगी का एक ऐसा पार्ट सिखा गए हैं कि आसिम और पारस जैसे राइवल्स भी एक हो गए हैं अभी कुछ दिनों पहले ही आसिम का मजाग उड़ाने वाले पारस जो हैं उनके गाने का मज़ाग उड़ाने वाले पारस जो हैं वो आज आसिम को सपोर्ट करते हुए नजरा रहे हैं उनके नए गाने बिल्ट इन पेन के लिए जो यहां पारस और आसिम जिन्होंने घर के बाहर भी अपनी दुश्मनी को कंटेन्यू रखा था अब कई न कई वो भूली बिस्ट्री बाते छोड़ कर एक दूसरे की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाते हुए नसर आए हैं आप आगे आने वाली क्लिप्स में देखेंगे कि किस तरीके से आसिम रियास के सौंग को यहां अली गौनी प्रमोट कर रहे हैं अली आसिम के फ्रेंड हैं और इसलिए उन्होंने सौंग को हर बार प्रमोट किया है उनकी इसके अलावा आसिम के भाई उमर रियास ने भी सौंग को प्रमोट किया है which is very obvious क्योंकि वो उनके भाई हैं हमेशा करते हैं लेकिन इसके बाद देखे P 대해서 चाबरा ने किया है आस्म रियास के सौंग को प्रमोट जुससे पहले नहीं हुआ और मैंने आपको बताया जैसे पारस इससे पहले मज़ाग उढ़ाते वए भी नज़र आए थे माहरा शर्मा ने भी किया है सौंग को प्रोमोट यहां पे आसम रियास के और आप लोग जानते हैं माहरा और पारस कितने क्लोज हैं तो ओवरॉल मैं यह बताना चारी हूँ कि किस तरीके से लाइफ में कुछ ऐसे इंसिडेंट सो जाते हैं जिसके बाद हम लोगों को रियलाइज होता है कि इस तरह की दुश्मनी किसी मतलब की नहीं है और जिन्दगी को एक कॉडियल ढंक से जीना ही सही तरीका होता है जिसके बाद आप सभी लोग इस खबर को सुनने के बाद क्या लिखना चाहेंगे एक कॉमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं और हमारे चैनल को कीजिए सब्सक्राइब ताकि खबरे आप तक पहुंचते रहें